अब लेका होता है कि जो अपने अपने भी सब यहां रखा को अब बन किया और सेंड कर दिया अब सेंड करने के बाद रिक्वेस्ट जब भी फंचन चेंज हो जब आन रिटिट जब फंचन चेंज हो तो फंचन कॉल होगा रिक्वेस्ट के रहेगी आपकी नाट इसलेज होगा तू में रिक्वेस्ट के आवाज होगा रिक्वेस्ट होगी और फ्री में जो प्रोसेशिंग रिक्वेस्ट होगी तो अब इन सब्सक्राइब का काम तो अपने को जरूरी नहीं है डारेक्वेस्ट होगी फिनिस तो अपने ले लेंगे फोर्ट और स्टेटस एक और है इनिस्ट होना चाहिए दो सो में क्या हो रहा ओके अकर दो सो दिया तो कि अगर कोई भी देखा होगा आपने को 404 मुझा पेजनाट फांट एक्सेप्शन आ जाता है अपने अपने आपने के वेबसाइट पर डाला हो कभी तो आपको वह आ जाता कि पेजनाट फांट तो 404 आप एरण आ जाती है और पेजनाट फांट आ जाता है तो कि वह पेज ही नहीं गूगल पर दला होगा विबसाइट है वह चीज हो जाती है अ ठीक्छ हो गया फिर दीक्वेस्ट की जो है फिर डाक्युमेंट डाट गेडिमेंट भाइड यह आईड का नाम के कहां से लिया एप हम हमारे तुटेप बनाएंगे तुटेपका नाम है एप और यहां पर कुछ रिस्पोंस जिंडेड हो जाता है तो मैंने क्या लिख मूआ कि all the document dot getElementById , AP , AP कि जोगे हटा के inner.html , रिट्वेस.ResponseTex , मुनलब उसकी जगेद जहां पर दू.ID AP , AP में जो कोई भी चीज लिखी हुई होई हो वो हटा के request.ResponseTex , जो रिस्पोंस जगेद हुआ वहाँ वह आपको देदेगा और तब यहां पर आपका response जन्रेट हो जागी यहां पर दिट्र के अंदर जिसके ID AP है ठीक है तो यह वीडियो अमारा आजक्स अमारा वीडियो कंप्रीट होगा आजक्स लेक्टर ही कंप्रीट होगा आजक्स के बाने मिने जिस्ता ही दू गताया आपको और आगे खाणकरी आपने देने वाला हो तक्क्क्राइब तक्क्राइब तक्स वीडियो और वाचिंद इसमाई चैनल आजक्स